महीं खरगोन के चैनपूर थाना श्वेत्र के मांडवी गाउं से नविवाहिता के अपहरण का मामला सामने आया है जहां बदमाश तीन बाइक पर सवार को कर गाउं पहुंचे और जितेंदर से सूधिया के खर में खुशकर उसकी पतनी को अकवा कर फरार हो गए पीडित पती ने बताया कि बदमाश बंदू की नूप पर उसके उसकी पतनी को ले जा रहे थे तभी ग्रामीरों की मदद से दो आरूपियों को पकड़ कर पुलिस के हवाले किया गया वहीं एसपी तरुणेंदर सिंग बगील ने बताया कि चैनपूर थाना पुलिस अब तक 6 में से 5 रूपियों को ग्रफदार कर चुकी है 1 रूपियों और महला की तलाश की जा रही है सांतिया फरन के कारण का भी पता लगाया जा रहा है तुमारी पतनी को है कि कितने लोग आये थे तो बंदुक लेकिए थे का मदुक रख दिया बंदूक रख दिते आपने और क्या बोलें पुरा देंगे सेक्श हो होग किया और क्या कर अंसके बाद फोड़ दिया तो लेके भागे इधर से तुमारी जबरन उठाकर ले गारें तो वो जाना नह चार रही थी जब्री जबस्ती लेगे ग्राम मांडवी चैनपुर्थाना अंतरगत यहां से शुक्ता गाउं के से नड़के आये थे इसे एक नड़की को अगवा किये थे इसमें से दो मौके में ही किरफार हो गये थे चार बागी थे तीन को पुलिस ने हिरासव में ले लिय महिला अभी लाल कहां पर रहा है महिला अभी शुक्ता गाउं में लुक्ता गाउं में लुष्के गाउं